हेलो दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी जो कि आप देखते ही बनाने चले जाएँगे किचन की ओर। हाँ दोस्तों, ये है रात की bachi hui daal. मैं आज बनाने जा रही हूँ रात की bachi hui daal की हेल्दी और टेस्टी चटपटी सी रेसिपी। तो हम सबसे पहले बनाएँगे दो दाल को रखते हैं साइड में। खाली बर्तन में लेंगे एक कप आटा, गेहूँ का आटा है दोस्तों, तो एक कप आटा डालेंगे। अब ऐड करेंगे नमक, थोड़ा सा ही नमक लेंगे दोस्तों, टू स्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे अजवाइन क्रश करके, मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। देखिए दोस्तों, मिक्स हो गया है। अब नॉर्मल पानी डालकर सॉफ्ट डो बना लेंगे। एक ही बार में सभी पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी कर डालकर अच्छा सा सॉफ्ट डो बना ले। रोटी के लिए बनाते हैं ना, हमको ऐसा ही डो चाहिए। ऑलमोस्ट आटा रेडी हो गया है दोस्तों। अभी और हम मसलेंगे, चिकना सा सॉफ्ट डो बनाएँगे। वीडियो में बने रहिएगा। देखिए दोस्तों, आटा रेडी है। अब हम आटा का छोटा छोटा लोई काट लेंगे। रोटी के लिए जितना हम लोई लेते हैं ना, वैसा ही छोटा छोटा लोई काटेंगे। लोई तो रेडी है दोस्तों। अब हम चलते हैं बेल लेंगे। तो एक लोई उठाएँगे, सूखा आटा लगाकर बेल लेंगे। न ज़्यादा मोटा न पतला बेलना है दोस्तों। रोटी के लिए, रोटी जो हम बेलते हैं ना, उससे हल्का सा मोटा रहना चाहिए थिकनेस में। ये देखिए, इसी तरीके से हमको बेल लेना है, न पतला न मोटा, मीडियम थिकनेस रहना चाहिए। अब हम छोटा सा बाटी गिलास किसी भी चीज़ का हेल्प लेके राउंड राउंड शेप में काट लेंगे, पूरी का शेप इस तरीके से। कोई भी चीज़ का हेल्प लेके काट सकते हैं दोस्तों, छोटा सा बाटी हो, गिलास हो। अब एक पूरी को उठाएँगे, इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक अच्छा सा शेप देंगे। ये देखिए, आपको जो शेप आसान लगे, जो आपको पसंद हो, उसी तरीका का शेप दे। उंगली से इस तरीके से दाब दे ताकि बिखरे नहीं जब हम दाल में डालें तो।
ऐसे फोल्ड करते हुए हमको अच्छा सा शेप देते हुए बना लेना है सारा का सारा। बहुत लोग होते हैं दाल फेंक देते हैं, बची हुई नहीं फेंकना चाहिए, अच्छी बात है नहीं। तो आप कभी भी सुबह का दाल बच गया हो तो रात के वक्त डिनर में इंजॉय कर सकते हैं आप बनाकर। रात का बच गया हो तो सुबह में ब्रेकफास्ट के रूप में इंजॉय कीजिए, बच्चों को टिफ़िन में दे दीजिए, खुद भी इंजॉय कीजिए। बहुत कम सामग्री से बहुत जल्दी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी तैयार हो जाता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसी तरीके से हमको सारा का सारा बना लेना है। इस साइड साइड का जो बच गया है ना दोस्तों, हम उसका भी यूज करेंगे, तो आप देखते रहिएगा। ये सेंटर का भाग है स्टार शेप, हम उसका भी एक शेप दे देंगे इस तरीके से। और इस साइड साइड का जो कॉर्नर रहता है ना, उसको हम यूज करेंगे। आप देखिए क्या करेंगे, छोटा छोटा लोई काट लेंगे और ये सूखा आटा में डालते हुए मिक्स कर लेंगे, छोटा छोटा लोई काट के। ये देखिए दोस्तों, मिक्स हो गया है ना। अब क्या करेंगे, छोटा छोटा एक लोई लेंगे हाथ में और इस तरीके से एक शेप देंगे। बहुत जल्दी और बहुत फटाफट से बनने वाला रेसिपी है। आपको वीडियो पसंद आया हो तो क्या करना है अच्छे से पता है आपको। वीडियो को करना है लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब। देखिए दोस्तों, हमारा आटा का अच्छा खासा शेप रेडी है। अब चलते हैं गैस पर रखेंगे दाल वाली कुकर। फ्लेम को कर लेंगे ऑन। दाल है थोड़ा सा गाढ़ा तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे एक गिलास पानी, जिससे कि थोड़ा सा पतला हो जाए। अब ऐड करेंगे वन स्पून धनिया powder, one spoon red chilli powder, स्वाद अनुसार नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। इस तरह तरीके से कवर करके उबाल लेंगे दाल को। देखिए दोस्तों, अच्छा खासा उबाल आ गया है। अब ऐड कर देंगे हमारा ये आटा से बना हुआ शेप को। डाल देंगे सारा, एक ही बार में ना डालें, एक एक दो दो करके डालें। इस तरीके से मिक्स कर ले। अब हम ऐड करेंगे कच्चा आम। आम ना हो तो नींबू, अमचूर पाउडर ऐड करें, इससे क्या होगा, टेस्ट में चार चांद लग जाएगा। कवर करके मीडियम फ्लेम पर हम दो सीटी लगा लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, सीटी लग गया है। गैस को करेंगे बंद और अपने आप ही कुकर से सारा गैस को निकलने देंगे। कुकर को खोल लेते हैं। गैस निकल गया है। देखिए दोस्तों, कितना अच्छा फूल गया है, अच्छे तरीके से पक गया है हमारा ये दाल, bachi hui daal ki recipe. तब हम कुकर को साइड करेंगे, छोटा सा फ्राई पैन गैस पर रख के फ्लेम को ऑन कर लेंगे। तेल डालेंगे, लहसुन डालेंगे, राई डालेंगे, ग्रीन चिल्ली डालेंगे, थोड़ा सा चटका कर गैस को बंद कर देंगे। करी पत्ता डालकर छौंका लगा लेंगे। देखिए दोस्तों, छौंका लग गया है, मिक्स कर लेंगे। अब हम चलेंगे सर्व करेंगे। चलिए चल के प्लेट में निकाल लेते हैं। कितना अच्छा दिख रहा है ना दोस्तों, जितना आसानी से बना है उतना ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। तो प्लेट में निकाल लेते हैं। मैं प्लेट में इसलिए निकाल रही हूँ क्योंकि हमारा फैमिली खाने के लिए बैठा हुआ है। आप चाहो तो आलू का चोखा, बैंगन का भरता के साथ इंजॉय कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा दाल से बनी हुई चटपटी रेसिपी रेडी है। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करिएगा। Thanks for watching, have a nice day. मैंने अचार के साथ एंजॉय किया है। Thank you.